अध्यापक जो पढ़ाने के काम में लग, लगना चाहिए वो आपस में गुटबंदी है। कारण क्या है? पोशाक राशि लूटना, घपला, आपको चावल एमडीएम का जो है उसमें लूटना। आप कभी स्कूल में जाइए, स्कूल में सरकारी जो वहाँ का प्रधानाचार्य है, प्रिंसिपल है जो, उसके रजिस्टर में आपको 400-500 संख्या लगेगी स्कूल में नमने मतलब बच्चे। पहले तो उस बच्चे सोनू कुमार को बधाई दूंगा कि उसने जो बिहार की समस्या थी, शराबबंदी का जो हश्र है और शिक्षा का जो हश्र है, उसने इसको हाईलाइट किया। समस्याएं तो हम लोग आए दिन आपको उठाते जा रहे हैं। देखिए, कोई बिहार का स्कूल नहीं है, आप जाइएगा, मैं बता दूं आपको कि हर बिहार के सारे स्कूल के अध्यापक जो पढ़ाने के काम में लग, लगना चाहिए वो आपस में गुटबंदी है। कारण क्या है? पोशाक राशि लूटना, घपला, आपको चावल एमडीएम का जो है उसमें लूटना। आप कभी स्कूल में जाइए, स्कूल में सरकारी जो वहाँ का प्रधानाचार्य है, प्रिंसिपल है जो, उसके रजिस्टर में आपको 400-500 संख्या लगेगी स्कूल में नमने मतलब बच्चे आते हैं। और हकीकत यह है कि सिर्फ 50 लड़के, 40 लड़के, 60 लड़के। कारण सब बगल के प्राइवेट स्कूल में पढ़ते हैं। कारण यह है कि वहाँ पर चावल का लूट, जो सरकार का पैसा जाता है उसका लूट, पोशाक राशि लूट, साइकिल राशि लूट, फर्जी तरीके से इसी काम में शिक्षक व्यस्त हैं। और आप आए दिन देखते होंगे शिक्षकों में मार होता है, आपस में झगड़ा होता है। किसके लिए होता है? इन्हीं सब पैसों के घुसखोरी के पैसे को बंटवारा के लिए। बिहार की जो हालत है शिक्षा की, एक समय था कि बिहार का डंका बजता था पूरे देश में, सबसे ज़्यादा I S, I P S और ब्रेन। बहुत दुर्भाग्य की बात कहेंगे कि मुख्यमंत्री जी के कार्यकाल में एकदम कोलैप्स कर गया है, एकदम समाप्त हो गया है, उतना समाप्त हो गया जिसकी आप कल्पना नहीं किए होंगे। धन्यवाद देते हैं, इसको हाईलाइट किया सोनू ने, और मैं बधाई भी देता हूं उस बच्चे को, उसको सलाम करता हूं उसके जज्बे को, जो आज पूरे बिहारियों के, जो ये तो समस्या सारे बिहारी अवगत हैं, ऐसा नहीं है कि हम लोग पॉलिटिकल उनके एंटी मान लीजिए हम लोग सरकार के खिलाफ हैं इसलिए बोल रहे हैं। आप सरकार में शामिल विधायकों से पूछिए कि शिक्षक हालत क्या है, चावल लूट, मतलब एमडीएम का लूट, मतलब इसी में। और ये क्या होता है, स्कूल के शिक्षक उसमें नहीं है, जो बीईओ हैं, मतलब पूरा अधिकारी एक सिस्टम लगा हुआ है, दिन रात इसी काम।